जिनके चरण में सुर असुर सादर झुकाते शीश को, मेरी विनय युत वंदना उन जीन वीर जगदीश को। मेरी विनय युत वंदना उन जीन वीर जगदीश को। परात्पर गुरुवे नमः, परंपराचार्य गुरुवे नमः, परम गुरुवे नमः, साक्षात प्रत्यक्ष सद्गुरुवे नमो नमः। अनंत अनंत भाव भेदથી ભરેલી ભલી અનંત અનંત નય નિક્ષેપે વ્યાખ્યાની છે. સકલ જગત હિત કારિણી હારિણી મોહ તારિણી ભવાબ્ધિ મોક્ષ ચારિણી પ્રમાણી છે. ઉપમા આપ્યાની જેને તમારા ખવિતે વ્યર્થ આપવાથી નિજ મતિ માપાઈ મેં માની છે. અહો Rajchandra બાળ ખ્યાલ નથી પામ. જીનેશ્વર તણી વાણી જાણી તેણે જાણી છે. Guru રાજ તણી વાણી જાણી તેણે જાણી છે. ઓ જય સદગુરુવંદન, જય જય. तत्व चर्चा में श्री जैन सिद्धांत प्रवेशिका पृष्ठ संख्या प्रश्न संख्या एक सौ नब्बे નેવું હિન્દીમાં, ગુજરાતીમાં એકસો અઠ્યાસી, વર્ણનામ કર્મ સિત્યાસી, ત્રણ કમ થઈ ગયા, ધીમે ધીમે ઓછા થઈ રહ્યા છે. અચ્છા, અંગોપાંગ વાળા ક્વેશ્ચન થાય નહીં. હા, અંગોપાંગ વાળો ક્વેશ્ચન ગુજરાતીમાં છે જ નહીં.
बीजो अध्याय, प्रश्न एक सौ नब्बे नेवु। वर्ण नाम कर्म किसको कहते हैं? बराबर यही। हम्म। उत्तर, जिस कर्म के उदय से शरीर में रंग हो, अपने शरीर का कोई न कोई रंग होता है, किसी के भी शरीर का कोई न कोई रंग होता है, तो वो किसके कारण से है? इस वर्ण नाम कर्म के कारण से है। हमने पहले ऐसा कर्म बांधा है, उसका उदय आता है तो इस प्रकार का होता है। ये जितने भी वनस्पति दिख रही है उनका ऐसा है कि वो हरे रंग की होती है तो उनका हरित वर्ण नाम कर्म है। ऐसे अलग अलग प्रकार से नाम कर्म है। वर्ण, मूल वर्ण कितने हैं? आया था पहले, पांच मूल वर्ण है। बोलो। हाँ, हम्म हम्म, लाल, पीला, नीला, हरा, श्वेत। ठीक है, कोई काला कहता है, काले की जगह हरा। हाँ, और इसके फिर उत्तर वर्ण बहुत सारे हैं। एक वर्ण के जघन्य और उत्कृष्ट बहुत सारी तारतम्यता होती है। काले काले में भी भेद होता है। एक एकदम डार्क काला होता है, एक हल्का काला होता है। उस हल्के और डार्क काले के बीच में बहुत सारे काले होते हैं। लाल लाल में भी बहुत फर्क होता है। अपने जैसे मनुष्यों का, अभी अपने भारत में रहने वाले जो मनुष्य, उनका शरीर का वर्ण कैसा है? गेहुआ कलर कहलाता है। अब साउथ में रहने वालों को थोड़ा थोड़ा और काला तो नहीं कह सकते, पर <laughs> गेहूं कलर की जो एकदम लो क्वालिटी होती है ना, वो लो क्वालिटी वाली कहलाती। काला तो ऐसा होता है, ये देखो टीवी, ये काला है स्क्रीन। अब इतना का इतना भी नहीं हो, उनका चेहरा दिखता है, कभी दांत दिखते हैं तो चेहरा <laughs> उनके दांत दिखते हैं तब चेहरा दिखता, तो कोई लगता है कि यहाँ कोई इंसान है। <laughs> तो ये उस नाम कर्म का उदय है। जीव को क्या लगता है कि मैं काला हूं, मैं गोरा हूं, तो ये सब क्या है? ये हम नहीं है। ये कौन है? ये शरीर है, और शरीर नाम कर्म के कारण से मिला है। इसमें हमारा क्या है? वर्तमान का, पूर्व का है। पूर्व में हमने जैसा बांधा, कोई बेचारा थोड़ा सांवला कलर का था तो हमने इसको काला काला कह करके बहुत चिढ़ाया, अब तुम भी काले बनोगे। सीधी सी बात <laughs> सीधी बातें हैं सारी चीजें, जैसा करेंगे वैसा भरेंगे।
अथवा किसी को काले से बड़ी घृणा है तो वो खुद काला होगा। काली चीजों से किसी को बहुत घृणा है तो खुद काले हो जाओ। इसमें ऐसे ही कर्म बांधते हैं, या तो राग से बांधते हैं अथवा किसी को काले से बड़ी आसक्ति है तो भी काला हो जाओ। कर्म दो प्रकार से आते हैं, या तो उसके प्रति बहुत आसक्ति है तो वैसा होता है, अथवा उसके प्रति बहुत द्वेष है तो वैसा होता है। दोनों प्रकार से अशुभ के बारे में समझ लेना चाहिए। इसलिए न राग करना न द्वेष। कोई भी कलर देख करके अपने को बहुत अधिक, मारो फेवरेट कलर तो फेवरेट बंदे ने फेवरेट हो ना कलर, उस वर्ण में जाना पड़ेगा। एक सौ इक्यानवे, गंध नाम कर्म किसको कहते हैं? उत्तर, जिस कर्म के उदय से शरीर में गंध हो। प्रत्येक के शरीर की कुछ न कुछ गंध होती है। अब उसमें भी बहुत सारे तारतम्यता होती है। अब गंध दो प्रकार की है, या तो सुगंध होगी अथवा दुर्गंध होगी। सुगंध सुगंध में भी बहुत फर्क होता है। अब इत्र होता है वो सुगंधित होता है, ऐसा माना जाता हो, तो उस इत्र इत्र में भी बहुत फर्क पड़ता है ना। अलग-अलग प्रकार के इत्र होते हैं, तो कोई ब-, अच्छी क्वालिटी का होता है, कोई कम क्वालिटी का होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो ये गंध नाम कर्म के कारण से सब में कोई फूल होता है वो ज़्यादा सुगंधित है, कोई फूल होता है वो कम सुगंधित है। सुगंध नाम कर्म का उदय तो है इसमें, पर कम ज़्यादा पना होता है। दुर्गंध भी इसी प्रकार से कम ज़्यादा होती है। कीचड़ से दुर्गंध, दुर्गंध आती है, सड़े गले मांस से दुर्गंध आती है। अब कोई मांस ऐसा हो कि इसमें अधिक दुर्गंध आती है, किसी में कम दुर्गंध आती है, ऐसा शरीर का अपना अपना जिस प्रकार से वर्णन है। तो ये गंध नाम कर्म के कारण से है, वो व्यक्ति ऐसा नहीं है। हमको ध्यान क्या रखना कि किसी के शरीर से दुर्गंध आ रही है तो ये समझना कि वो व्यक्ति दुर्गंधित नहीं है, उसका शरीर में दुर्गंध आ रही है और शरीर नाम कर्म के कारण से आ रही है। उसको ऐसा नहीं समझ लेना कि ओ आ तो घणो गंदो छे, दुर्गंध आवे छे, ऐसा नहीं है। वो अलग है, दुर्गंध अलग है, सुगंध भी अलग है, और वो जो सुगंध जिसमें है वो जीव उसमें से अलग है, वो तो शरीर है उसका। ये सब शरीर के धर्म हैं।
अपने को भी ऐसा नहीं सुनो, मार, मारी वास આવી છે। आपकी वास कैसे होगी भाई? <laughs> मेरी गंध ऐसी है, कैसी होगी आपकी गंध? आपके अंदर तो गंध ही नहीं। ये सब भेद ज्ञान करने के लिए कर्म थ्योरी पढ़ने की। अब कोई यूँ कहे कि दो बेटे हैं, उसमें एक का तो शरीर अच्छा है, बहुत गोरा है, एक बहुत काला है, और वो मम्मी पापा को दोष दें तो मम्मी पापा क्या करे बेचारे, और मम्मी पापा नहीं तो फिर भगवान क्या करे, उनको नहीं तो भगवान को दोष देते हैं, उसको तो ऐसा बनाया ना, उसको ऐसा बनाया। वो कृष्ण जी कहते थे ना, वो गाना था ना, राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला, <laughs> यशोमती मैया से बोले नंदलाल, राधा क्यों गोरी और मैं क्यों काला। वो इसको चिढ़ाते थे उनके बड़े भाई कि भाई देखो तुम्हारी माँ मम्मी है वो भी गोरी है, तुम्हारे पप्पा हैं वो भी गोरे हैं, और सब गोरे हैं, इसका और तू काला है, इसका मतलब तू तेरे माता पिता का नहीं है, ये यशोदा माँ वो तेरी माँ नहीं है, और नंदलाल जी वो भी तेरे माँ तेरे पिता नहीं है, तेरे को तो कहीं से खरीद करके लाए हैं, तो इन दोनों का नहीं है, ऐसा करके वो चिढ़ाते थे। तो ये सब कर्म का उदय है। एक सौ बाणु रस नाम कर्म किसको कहते हैं? जिस कर्म के उदय से शरीर में रस हो उसको रस नाम कर्म कहते हैं। मुख्य रूप से पाँच प्रकार के रस हैं। फिर उत्तर रस तो बहुत सारे हैं, कौन कौन से हैं? खट्टा, मीठा, कड़वा, चरपरा और कसायला। या तो किसी का शरीर खट्टा होगा अथवा किसी का शरीर मीठा होगा अथवा किसी का शरीर कड़वा होगा अथवा किसी का शरीर तीखा होगा अथवा किसी का शरीर तूरा होगा। तूरा मतलब कसायल होता ही है ना। वनस्पति अलग अलग देखो आप, कोई कड़वी, अब जैसे नीम, नीम कड़वा होता है तो उसके ऐसे नाम कर्म है, कड़वा नाम कर्म का उदय, इसलिए नीम कड़वा होता है। बेर मीठे होते हैं तो इसके मीठे नाम कर्म का उदय, इसलिए बेर मीठे होते हैं। ऐसे अपना शरीर का भी जान लेना चाहिए। किसी का शरीर बड़ा खून मीठा होता है तो मच्छर बहुत काटते हैं उसको, <laughs> किसी का कड़वा होता है तो वो मच्छर पास में ही नहीं आता उसके। <laughs> ऐसे अलग अलग होता है। <laughs> अब तीर्थंकरों के बड़ा मीठा होता है, उनके रक्त भी मीठा होता है, सब कुछ मीठा होता है उनके शरीर का सारा।
तो ये अलग अलग जैसा जैसा आपने नाम कर्म बांधा है उस उस प्रकार से है। कोई तीखी वनस्पतियाँ इत्यादि भी होती है, कोई तूरा कसायला होता है। जिन वनस्पतियों के अंदर जैसे विष होता है, विषैली वनस्पति होती है, उनके इस प्रकार का नाम कर्म है। कसैला नाम कर्म का उदय है, इसलिए उसका विष भरा स्वाद होता है। विष का स्वाद ऐसे होता है, कसैला। कभी खाया है किसी ने, मतलब टेस्ट किया हो तो विष, विष ऐसा नहीं कि विष हमने टेस्ट नहीं किया है, विष के अलग अलग तरतमताएं हैं। तो सामान्य विष तो हम लेते ही हैं, ऐसा नहीं कि सामान्य विष ले, कसायला प्रकार का, तूरे प्रकार की जो जो चीजें हैं वो सब वो सब विष ही है एक प्रकार का। अब उसको घनीभूत कर दिया जाए तो वो वो अपने को मार भी सकता है। तो ये सांप का जो विष होता है वो घनीभूत कसायला है। कभी चखना तो तो पता पड़ेगा उसके, तो उसमें बहुत अधिक विष की मात्रा है। अब उसको कम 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 कर करके थोड़ा थोड़ा दिया जाए तो उसकी मात्रा कम हो जाती है और वो एंटीबॉडी विकसित हो जाते हैं। पहले लोग ऐसे करते हैं, ऐसी वनस्पतियां खिलाते हैं। ये जो विष कन्या का जो थ्योरी है ना, विष कन्या विष पुरुष, ये सबसे पहले आचार्य विष्णुगुप्त चाणक्य ने दिया। उन उनकी उपज है, उनके दिमाग की उपज है। उन्होंने उनको चंद्रगुप्त मौर्य के दुश्मन बहुत थे, धनानंद का दुश्मन था, इसलिए धनानंद के बड़े मित्र सब दुश्मन बहुत थे। अब और उस समय इतने षड्यंत्र होते थे कि कौन खाने में क्या खिला दे कोई पता नहीं, राजा महाराजाओं को एक दूसरे से लड़ाई। तो उन्होंने ऐसी विष कन्याओं को तैयार किया। उनको क्या किया है कि बचपन से ही उसको थोड़ी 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 विषैली वनस्पति खिलाना चालू किया। वो धीमे धीमे वो ऐसा शरीर हो गया उनको कि अब जहरीला से जहरीला नाग काटे तो हो सकता है नाग मर जाए, वो नहीं मरे। इस प्रकार की विष कन्याएँ उसने तैयार कर दी। वो भी उसने, उसको भी दिमाग में कैसे आया कि एक गाँव में गए थे जब वो क्रांति कर रहे थे सिकंदर के विरुद्ध में उस समय, तो उस गाँव में एक लड़की को बेचारों को निकाल के, एक महिला को निकाल, लड़की को गाँव से बाहर कर रहे थे और बहुत से लोग पीट रहे थे। तो उसने पूछा कि भाई तुम इस लड़की के साथ ऐसा क्यों करते हो? तो ये लड़की है वो जंगल में जंगली झाड़ियाँ खाती रहती है, ये इंसान नहीं है।
तो फिर उस लड़की को उन्होंने अपनी शरण में ले लिया। फिर उस लड़की को पूछा कि तुम ऐसे क्या करते हो, मुझको कड़वी कड़वी वनस्पति अच्छी लगती है। उसको कड़वी कड़वी वनस्पति अच्छी लगती थी। अब एक दिन ऐसा हुआ कि उसको सांप ने काट लिया, सांप मर गया, क्योंकि वो कड़वी कड़वी वनस्पतियां खाती थी। अब उसका शहर ज-, स्वयं जहरीली होगी वो तो, और सांप मर गया। तो उनको चाणक्य को लगा कि ये लड़की बड़े काम की है। उसको उसने क्या है कि चंद्रगुप्त का अंगरक्षक बनाया, गुप्तचर बन के अंगरक्षक बनाया। अब वो कोई भी भोजन होता तो सबसे पहले उसको चखाते कि ये, क्योंकि राजा का भोजन होता है पहले चखना होता है। अब कोई विष मिला हो तो बेचारा सामान्य व्यक्ति तो पहले मर ही जाए, तो अब जिसके ऊपर विष असर नहीं करे उसको ही चखाते। तो उस विष कन्या का काम ये था कि वो उसके राजा का भोजन चखते, और ऐसे करके उन्होंने बहुत सारी इस ये थ्योरी दी एक प्रकार की। फिर कालांतर में बहुत सारी विष कन्याएं पैदा हो गई। सीरियलों में देखते होंगे। कुणाल माइक। तो वो जन्मजात नहीं होती विष कन्या, हाँ, उसको धीमे धीमे ऐसे डेवलप किया जाता। हम भी ऐसे करें तो हो सकता है।
તો આપે જણાવ્યું કે મહારાજા ભોજન કરે સમ્રાટ, એની પહેલાં વિષ કન્યા ચખે, તો કોઈ વિષ ખબર કેવી રીતે પડે?
हम्म हम्म हम्म
વિષ કન્યાને તો વિષની અસર થવાની નથી.
हम्म नहीं, उसको पता पड़ जाता है।
ઉસકો પતા પડ જાતા હૈ?
हाँ हाँ हाँ, वो विष का ऐसा होता है, जैसे आपको सांप ने काटा तो आपको नमक खारा नहीं लगेगा, उसका विष जिसमें विषैला भोजन होता है ना, उसका स्वाद बदल जाता है।
અચ્છા.
अब उसको पता पड़ जाता है कि इसमें विष मिला हुआ है। किसी को अगर विषैला, विष नहीं, विषैला होना है ना, तो किसी बच्चे को आप जन्म से नमक मत खिलाओ, एक चिमटी भी नमक मत दो उसको, उसके ऊपर सांप का कोई जहर नहीं होगा। ये नमक क्या करता है कि वो विष से लड़ने की शक्ति को समाप्त कर देता है अपने शरीर में, नहीं तो आप किसी भी विष से लड़ सकते हो उससे। अब तो ये सब विष कन्याएं वो होती थी, उनको फिर बाद में क्या अपने स्वार्थ के लिए लोग ऐसे जो तांत्रिक लोग होते हैं उसके विष कन्या बनाने लगे। ऐसे बेचारे लड़कियों का अपहरण कर लेते और उसको नमक नमक खाने नहीं देते और ऐसे विष देते रहते और ऐसे विष कन्याएं तैयार करते। तो राजा महाराजा को मारने के लिए ऐसे उपयोग करने लगे। पहले बचाने के लिए, चाणक्य ने बचाने के लिए किया था, फिर बाद में सारा का सारा मारने के लिए काम होने लगा सारी चीजें। फिर बाद में पता पड़ता कि ये विष कन्या बन गए, तो उनको है ना बहुत जबरदस्त म-, बाद में नमक खिलाया जाता।
नमक खाने से वो जितना उनके शरीर का विष था वो सब विष निकल जाता और फिर वो साधारण स्त्री बन जाती। तो ऐसे पता पड़ जाता है। इसलिए किसी को सांप काटा हुआ संदेह होता है ना, सबसे पहले उसको नमक खिलाते। अगर उसको नमक का स्वाद नहीं आता है, इसका मतलब समझ जाना कि उसके शरीर में जहर है, किसी ने जहरीले जानवर ने उसको काट लिया है। चलो, तो ये नाम बात किससे चली थी? रस नाम कर्म से। तो कोई स्वाभाविक ही कड़वा होता है, कोई स्वाभाविक ही कसायला होता है, कोई स्वाभाविक ही तीखा होता है, ये सब स्वाभाविक है। हम्म। हाँ, कोरोना में सुगंध नहीं आती थी और रस, मुंह का स्वाद भी चला जाता था, तो रूपांतरित कर देता है एक स्वाद दूसरे स्वाद को। चलो, एक सौ तिरानवे, स्पर्श नाम कर्म किसको कहते हैं? उत्तर, जिस कर्म के उदय से शरीर में स्पर्श हो उसको स्पर्श नाम कहते हैं। शरीर में स्पर्श हो का मतलब स्पर्श आठ प्रकार का है। कौन कौन सा? ठंडा, गरम, हल्का, भारी, स्निग्ध, रुक्ष और कठोर और नरम, मृदु, नरम। अब अलग-अलग प्रकार के शरीर के अलग-अलग इस प्रकार के नाम कर्म से होगा। अब कोई शीत प्रधान होते, किसी का शरीर बहुत ठंडा होता है। अब जैसे बर्फ है, बर्फ भी एक जीव है ना, तो उसका शरीर ही शीत प्रधान है। कोई गर्म अग्नि का एक जीव है तो उनका शरीर ही उष्ण प्रधान है, तो उसमें उष्ण नाम कर्म का उदय है, उसमें शीत नाम कर्म का उदय है। बाकी के कर्म में मिक्सिंग होते हैं सारे के सारे, किसी का हल्का है, किसी का भारी है। अब किसी का श-, शरीर ही इतना हल्का होता है कि रुई के जैसा वगैरह हल्का एकदम पता नहीं पड़ता है। मनुष्य इत्यादि का बहुत भारी होता है तो उसके भारी नाम कर्म का उदय है। किसी का शरीर कठोर होता है और किसी का शरीर बहुत कोमल होता। जैसे सांप का शरीर, जितने रेप्टिलिया वर्ग है उनका शरीर बहुत मृदु कोमल होगा, उसकी स्किन वगैरह। और मनुष्य जानवर उनके बहुत ही कठोर होगा क्योंकि वो हड्डियां वगैरह होती है। तो ये अब अलग-अलग नाम कर्म से उसके होता है, जिसके जैसा नाम कर्म वैसा वो होगा।
एक सौ चौरानवे। अनुपूर्वी नाम कर्म किसको कहते हैं? उत्तर, जिस कर्म के उदय से आत्मा के प्रदेश मरण के पीछे और जन्म से पहले रास्ते में, अर्थात विग्रह गति में मरण से पहले के शरीर के आकार रहे। आनुपूर्वी अर्थात नया शरीर धारण करने के पहले और पूर्व का शरीर छोड़ने के बाद में वो जीव कहाँ होता है? तो विग्रह गति में होता है। एक समय के लिए, दो समय के लिए अथवा ज्यादा से ज्यादा तीन समय के लिए वो विग्रह गति में होता है। उसके कार्मण और तेजस शरीर ही होते हैं, ये औदारिक शरीर होता नहीं है। तो अब वो कार्मण और तेजस शरीर है वो किस आकार का होगा? हाँ, तो जिस गति में जाने वाला है उसके आकार का नहीं होगा, जो गति उसने छोड़ी उसके आकार का होगा। समझ में आ गया? जैसे मनुष्य था, अब देवगति में जाने वाला है, तो अब देवगति से पूर्व का जो था मनुष्य का आकार, तो वो विग्रह गति में वो जो उसके जितने भी कार्बन शरीर, तेजस शरीर वो है, वो मनुष्य आकार रूप होंगे। जो गति छोड़ते हैं उस गति के आकार का वो विग्रह गति में बना रहता है। तो ऐसा किस कारण से होता है? तो ये अनुपूर्वी नाम का एक कर्म है। उस कर्म के उदय के कारण से विग्रह गति में पूर्व शरीर के आकार का शरीर को वो उसके प्रदेशों को बना करके रखता है। जी, ये, ये, ये गत्यानुपूर्वी हैं। ये चार प्रकार के हैं, ये चार प्रकार के हैं। नरक गत्यानुपूर्वी, तिर्यंच गत्यानुपूर्वी, मनुष्य गत्यानुपूर्वी और देव गत्यानुपूर्वी। ये चार प्रकार के हो गए, क्योंकि ये शरीर गति करते समय ही होता है, अन्य जगह इस प्रकार का आकार होता। इस नाम कर्म का उदय एक समय के लिए, दो समय के लिए अथवा तीन समय के लिए, इससे अधिक इस अनुपूर्वी नाम कर्म का उदय रहता नहीं है। और ये क्या करता है, उस आकार का बना करके रखता है और वहाँ ले जाकर के उसको छोड़ देता है। फिर तो उसको औदारिक शरीर बनता जाता है, फिर इस नाम कर्म का उदय है वो समाप्त हो जाता है, अनुपूर्वी नाम कर्म। तो जो छोड़ते हैं वो शरीर होगा। अब मनुष्य गति से गए तो मनुष्य गत्यानुपूर्वी, देवगति से गए तो देवगत्यानुपूर्वी, इस प्रकार से हो जाएगा जिसमें जाते हैं। हम्म, बराबर। कोई प्रश्न?
जिस गति में जाने वाला है ना, आकार तो पहले गति रहेगा और उसका नाम देवगति अनुपूर्वी हो। अब जैसे देवगति में जाना है उसको, तो उसका नाम देवगति अनुपूर्वी होगा और आकार कैसा रहेगा? मनुष्य के आकार का। और डायरेक्ट शरीर तो विग्रह गति में होता ही नहीं, केवल आकार रहता है। ये जो कार्मण शरीर और तेजस शरीर, उसका आकार उस प्रकार के, जैसे सिद्ध का आकार मनुष्य आकार नहीं होता है, इसी प्रकार के इन शरीरों का आकार उस रूप रहता है।
તો કોઈ જીવ જ્યારે સિદ્ધ થાય એટલે મોક્ષમાં જાય ત્યારે એ છેલ્લું મનુષ્યમાંથી જ જાય.
हम्म।
એટલે બધા સિ- સિદ્ધના શરીર અત્યારે શરીર તો નથી પણ પ્રદેશો મનુષ્ય આકારે છે.
पर उसमें ये कर्म,
એમાં આ કર્મ નહીં, કારણ કે એમના તો કોઈ કર્મ જ નથી.
हाँ, इसमें क्योंकि वो किसी कर्म के उदय से ऐसा आकार नहीं रहता है, उसका तो कर्म खत्म हो गए इसलिए ऐसा आकार रहता है।
હા, ગૌ સંકોચ કા કર્મ લઘુ.
हम्म, क्योंकि नाम कर्म नष्ट हो गया, अब ये इसके प्रदेश न तो घटेंगे ना बढ़ेंगे, पहले का शरीर जैसा था वैसा का वैसा रहेगा। अगर किसी गति में जाना है उसको तो ये अनुपूर्वी कर्म उसके काम आएगा, बाकी तो अब उसको तो किसी गति में जाना ही नहीं। नहीं, विग्रह गति कहलाती, सिद्ध की गति होती है, उसको विग्रह गति में तो कहते हैं, परंतु वो एक समयवर्ती है। इस, इसको वास्तव में विग्रह गति में नहीं, अविग्रहा, उसको अविग्रहवती कहते हैं। तो हाँ, तो किसी प्रकार अविग्रह इस, इसलिए नाम है, विग्रह कहते हैं शरीर को, ऐसा ऐसा भी नहीं, विग्रह कहते हैं शरीर को, और विग्रह कहते हैं टेढ़े मेढ़े को भी कहते हैं, वक्रता को भी विग्रह कहते हैं, पर यहां मुख्य रूप से शरीर की अपेक्षा से विग्रह गति में लेना। तो शरीर को, नवीन शरीर को प्राप्त करने के लिए जो गति होती है इसका नाम विग्रहवती विग्रह गति। अब सिद्धों के नवीन शरीर को प्राप्त करने के लिए गति होती नहीं है, इसलिए उनकी गति का नाम है अविग्रहवती। इसलिए इसको अविग्रह, क्योंकि कोई शरीर को प्राप्त करना नहीं है, पर गति तो है उसके। हम्म, प्रश्न।
એટલે કોઈ ગતિમાં એક જ સમયમાં બીજા શરીર, બીજું શરીર ધારણ કરે, એટલે એક જ સમયમાં, એટલે કોઈ પણ વક્ર ગતિ નથી, સીધી જ ગતિ છે, તો પણ એને વિગ્રહ ગતિ જ કહેવાય.
हाँ, हम्म, हाँ, तो भी वो भी अविग्रह गति में आएगा, क्योंकि ऐसा विग्रह के दो अर्थ हैं यहाँ। मोड़े लेना उसका भी नाम विग्रह है, और शरीर प्राप्त करना इसका नाम भी विग्रह है।
વિગ્રહ.
अगर मोड़े के अर्थ में लेते हैं तो भी उसकी विग्रह गति तो कही जाएगी, पर वो तो एक समयवर्ती उसकी होती। तो संसारियों के दोनों प्रकार की होती, विग्रहवती भी होती और अविग्रहवती भी होती। जिसको मोड़ा लेना है उसके विग्रहवती होगी, और जिसको मोड़ा नहीं लेना है उसकी अविग्रह होगी। उसको ठीक ऊपर जन्म लेना है, जैसे यहाँ कोई जीव है, अब उसको ठीक उसके ऊपर ही जन्म लेना है, तो उसको किसी भी मोड़ा लेने की जरूरत है, एक समय में वो चला जाएगा, जैसे वो सिद्ध चला जाएगा उसी प्रकार से। तो उसका नाम अविग्रहवती गति होती है, और वो संसारियों के भी हो सकती है। संसारियों के दोनों हैं और सिद्धों के केवल अविग्रह गति होती। रिजु गति, रिजु गति, पाणी मुक्ता गति, लांगलिका गति और गोमूत्रिका, ऐसे चार उसके दृष्टांत हैं। तो किस किस के समान होती है? तो जो एक समयवर्ती अविग्रह गति होती है वो तो रिजु गति कहते हैं उसको। वो वास्तव में ईशु गति नाम है इसका। क्या नाम है? ईशु गति। ईशु कहते हैं बाण को। जैसे बाण एकदम सीधा जाता है तो उसको ईशु सीधा जाता है, वो कहीं इधर उधर मुड़ता नहीं है। फिर पानी मुक्ता गति, जिसमें बीच में एक मोड़ा होता है, एक मोड़ होगा, उसको पानी मुक्ता कहते हैं। पानी मुक्ता का मतलब जैसे अपने हथेली में पानी लो और उसको छोड़ो तो उसमें एक मुड़ाव आएगा। वो पानी जब छूटेगा तो यहाँ से यहाँ छूटेगा तो एक मुड़ाव उसका आएगा, इसलिए उसको पानी मुक्ता मतलब बीच में एक मोड़ा होगा, उसको पानी मुक्ता गति कहते हैं उस जीव की। वो दो समय की होती है और एक मोड़ा होता है। और तीसरी लांगली का गति होती है। लांगल कहते हैं हल को। हल कैसा होता है? ऐसा होता है, ऐसा होता है और ऐसा होता है। बीच में दो मोड़े होंगे हल के। हल किसी ने देखा हो तो पता होगा, एक इधर से पूरा डंडा होता है, फिर एक डंडा इधर होता है, फिर थोड़ा भाग ऐसे निकला हुआ होता है, तो उसको लांगल हल। तो लांगली का मतलब जिसमें बीच में दो मोड़े हो और तीन समय लगे, उसका नाम लांगली का गति कहलाती है। और चार मोड़े हो गोमूत्रिका गति। गोमूत्रिका गाय जो देशी गाय होती है ना, वो जब मूत्र विसर्जन करती है, उस मूत्र में चार मोड़े होते हैं। हाँ मतलब हाँ तीन मोड़े होते हैं उसके, समय चार होते हैं, तो उसकी वो गति होती है, वो गोमूत्रिका उसका नाम दिया है। तो वो चार समय में नवीन शरीर धारण कर लेता है। इस प्रकार से ये तो ये आनुपूर्वी कर्म है, वो पूर्व शरीर का आकार बनाए रखने में काम आता। हम्म नहीं, ये जन्म अच्छा बुरा का कुछ नहीं है उसमें, आपको जन्म कहाँ लेना है उसके ऊपर डिपेंड है। हाँ, परंतु अगर चार, अगर चार समय वाली गति है, मतलब बीच में तीन मोड़े आते हैं, ऐसी चार समय वाली गति है, तो नियम से आप एकेंद्रियों में जाओगे, क्योंकि वो उस चार समय में जाने के लिए वो निष्कुट क्षेत्र कहलाता है। हाँ हाँ, क्योंकि वो त्रस नाड़ी की बाहर जाना पड़ेगा आपको, त्रस नाड़ी के बाहर स्थावरों में ही जा सकते हैं आप, दूसरी जगह नहीं जा सकते। बाकी कोई भी गति हो सकती है। सीधा ही जाना ना अपने तो, उल्टा उल्टा क्यों जाना ऊपर। हाँ, अगर स्वर्ग जाना है तो सीधे स्वर्ग जा सकते कि नहीं जा सकते? स्वर्ग में सीधे जा सकते। वास्तव में सिद्ध के, सिद्ध और स्थावर इन दो में ही सीधा जा सकते हो आप, बाकी में आप सीधा नहीं जा सकते, क्योंकि जो स्वर्गों की स्थिति है ना, अपने अपने ये मध्यलोक है, और वो मध्यलोक के ठीक ऊपर कोई विमान नहीं है। अगर आपको ज्योतिष वगैरह में जाना है तो वो ठीक बात है, यहाँ वैमानिकों की बात आती है। वो विमान कहाँ से चालू होते पता है? अपने जो असंख्यात द्वीप समुद्र है ना, उस द्वीप समुद्र में जो जैसे सौधर्म इंद्र के जितने विमान हैं, बत्तीस लाख विमान है सौधर्म के, वो सारे के सारे स्वयंभूरमण समुद्र के ऊपर है, सारे के सारे उसकी उधर हैं, मतलब यहाँ नहीं है वो, वो वहाँ है सारे, तो वो वहाँ होगा। ऐसे करते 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 इस अढ़ाई द्वीप के बाहर जितने समुद्र हैं ना, वहीं पर सभी स्वर्गों के विमानों की स्थिति है, सारे के सारे। इसलिए यहाँ से आप सीधा नहीं जा सकते, यहाँ से आप सीधा जाओगे तो किसी एकेंद्रीय में जाओगे। आपको किसी स्वर्ग में उत्पन्न होना है विमान में, तो सबसे पहले आपको ऐसे जाना पड़ेगा, और फिर वहाँ जाके आपको जहाँ जिस विमान में जाना है उस विमान में आपकी उत्पत्ति होगी। इसलिए आपको मोड़ा लेना पड़ेगा। इसलिए स्वर्ग में जाना है तो भी आपको वक्र होना ही पड़ेगा। एकमात्र आपको सिद्ध होना है तो ही आप बिना किसी वक्रता के सिद्ध हो सकते। देखो नेचुरली सृष्टि की व्यवस्था भी ऐसी ही इसी प्रकार की है। इसलिए अपने सीधे हो जाना। क्या हो जाना? सीधा हो जाना। आज तक बहुत उल्टे उल्टे हुए हैं, सीधा साधा। और वास्तव में अगर हम सीधे हो गए ना तो मोक्ष कोई दूर नहीं है। सीधापना ही तो मोक्ष है ना, क्योंकि अपना स्वरूप क्या है? सीधा साधा सहज सरल, ये तो अपना स्वरूप है। सत एकदम सीधा है, एकदम सरल है, एकदम स्पष्ट है।
पर अनादिकाल से टेढ़े, वो टेढ़ापन ही अपने को निकालना। ये सीधापन को आप थोड़ा सा भी चिंतन भी करो ना सरलता का, तो भी आनंद आता है, क्योंकि वो अपने स्वरूप का चिंतन। बैठे बैठे ऐसे ही भावना करना, कुछ नहीं आया ना, बस मेरे को बहुत सीधा साधा बनना है, चतुराई नहीं चाहिए अब जीवन में। लोगों को कितना भी मुझे कुछ भी करना हो, भले मुझे लोग छल जाएं, मुझे कोई दिक्कत नहीं, जिसको बेवकूफ बनाना मुझे बनाओ, मैं मूर्ख बन जाऊंगा, पर मैं सीधा साधा सरल ही रहूंगा। चतुराई नहीं कोई प्रकार की। जी, ठगना बुरा है, ठगे जाना बुरा नहीं। बस ये भगवान राम ने ये बात की कि ठगना बुरा है, ठगे जाना बुरा, ठगे जाओ। और साधु Sant स-, ऐसे होते हैं कि वो ठगे जाते हैं, उनको पता है ये, ये ऐसा कर रहा है, बोलते नहीं हो कुछ भी, वो उसके ऊपर दया आती है, उसके ऊपर वो सामने वाला उनके ऊपर दया खाता है, देखो मैंने उनको मूर्ख बना दिया, पर वो मूर्ख वो है, <laughs> तेरी मूर्खाई उस, उनको बराबर पता है अच्छी तरह से, पर वो तो उनके कर्म जा रहे हैं, वो देख रहे हैं। कोई व्यक्ति अपने को क्यों ठगता है? किसी Sant को ठगने कोई व्यक्ति आया और कोई Sant महात्मा है, उसको ठगने के भाव उस व्यक्ति को क्यों आए? क्योंकि उस समय उस Sant का भी पूर्व का उदय है, इस कारण से ऐसे ठग व्यक्ति मिले उसको, तो वो कोई प्रतिक्रिया नहीं करता है, अपने उदय को समता भाव से सहन करता है। मैंने पूर्व में बांधा था इसलिए मेरे को ठग रहा है, ठगने दो, मेरा क्या जाता, ठग करके ये ले क्या जाएगा मेरा। जब तक वो शरीर को शरीर से लगता हुआ धन दौलत पैसा वगैरह अपने को मानता था, तब उसको लगता था कि मेरा कोई नुकसान हो जाएगा। अब तो उन सब में तो उनकी कोई बुद्धि है ही नहीं ना, अब क्या ले जाएगा ठग करके, पैसा ले जाएगा, ले जाओ भाई, उल्टा मेरा परिग्रह थोड़ा कम, तुम संभालना। और उनको तो खाने पीने की चिंता है नहीं, भूख लगी तो कहीं मांग करके खा लेंगे, इस क्या है, ऐसा अभिमान भी नहीं है उनको कि मैं किसी के आगे हाथ फैलाऊंगा, ऐसा नहीं, उनकी चर्या है, कोई भी दे देगा, नो प्रॉब्लम। किसी प्रकार से कोई है ही नहीं तो क्या छीनेगा, जिसके पास कुछ हो तो छीनो ना, आप अपना मानते ही नहीं कुछ भी, ठीक है तुम्हारे काम आएगा भाई, तुम ले जाओ। ऐसे संतों के चक्कर में कोई, कोई चोर पड़ गया ना तो वो चोर भी Sant हो जाता है, <laughs> उसका इतना प्रभाव होता है। ओके, हाँ, बनारसी दास जी की घटना है, बहुत से संतों की ऐसी घटनाएं हैं। वो तुल-, तुलसीदास जी के घर में ऐसे वो आए चोर, अब सारा लिया उन्होंने और बेचारे को उठा, उठाया नहीं जा रहा, बहुत सारे पैक कर दिए ना, तो फिर रह गया, तो वो पीछे पीछे दौड़ा कि ये रह गया भाई तेरे, तू ले जा, ये मेरे लिए कहीं को छोड़ के गया है, तू मुझे तो कहीं से भी मिल जाएगा। ये बहुत कठिन काम है। अपने कुटीर में से एक कुर्सी गायब हो जाती है तो सारा आश्रम खोज डालते हैं। होता है कि नहीं होता है? कौन ले गયું बताओ। तो ऐसे ये संतत्व की बातें करना अलग है और संतत्व अपने जीवन में लाना अलग वस्तु है। हम વ્યવહાર કે નામ ના, એ તો વ્યવહાર છે ને, આપણે બધી વસ્તુઓનું સંભાળ કરવી એ બધું વ્યવહાર છે. વ્યવહાર તો બધો કરવો જોઈએ ને આપણે. व्यवहार होता तो उन लोगों ने ऐसा क्यों किया? वो चोर को पकड़वाते, वो तो चोर को पकड़ भी लिया था, चोर को पकड़वा कर राजा के पास ले जाते, इसने मेरे माल चोरी की वगैरह। संत तो व्यवहारिक नहीं होते हैं, संत व्यवहार कुशल होते हैं, व्यवहारिक नहीं होते वो। <laughs> संत अव्यवहारिक हमेशा पारमार्थिक होते हो, अपने संबंध में प्योरली परमार्थ है उनके, दूसरे के संबंध में थोड़ा अच्छा बोलना ये वगैरह, किसी से किसी को कोई बुरा नहीं लगे, किसी को कष्ट नहीं हो, ये व्यवहार होता है उनका। प्रेरे ते परमार्थ ने ते व्यवहार संबंध। संतों का, साधुओं का व्यवहार क्या है? अहिंसा, ये उनका व्यवहार। किसी को भी कष्ट नहीं हो इस प्रकार से अपना जीवन जीना, इसका नाम व्यवहार है। इसलिए वो समिति पूर्वक सारा आचरण होगा, इसलिए उस चोर को भी कष्ट नहीं हो, इसलिए जानबूझ करके सोते रहते हैं। चोर आया, पता है कि चोर आया, अब मैं जग जाऊंगा तो वो भाग जाएगा और ये इस बेचारों को कष्ट होगा फालतू का, इसलिए जानबूझ करके सोते रहते। इस, ये सब उस अवस्था में जब इस संसार की कोई वस्तु अपनी लगती नहीं है, ऐसी अवस्था में ये दशाएं बनती हैं। संतत्व ऐसे खिलता है।
हाँ, क्यों जाना पुलिस कोर्ट कचेरा किस लिए करना, उल्टा विवाद बढ़ना है, वैर बंधेगा ना। पहली बात तो जिसको भी आध्यात्मिक साधना करनी है उसको न्याय अन्याय भूल जाना चाहिए। जो आपके साथ हो रहा है वो न्यायपूर्ण ही हो रहा है, अन्यायपूर्ण हो ही नहीं रहा है। हमारी दृष्टियां क्या है, सामाजिक हो जाती, हम सापेक्ष जीते हैं, समाज के सापेक्ष जीते हैं, इसलिए ये सब चीजें हैं, न्याय अन्याय वगैरह। बाकी क्या न्याय अन्याय, जिस वस्तु का अपने से संयोग होने वाला है उस समय संयोग होता है तो कोई लाके दे देता है, अपने आप आ जाती है। जिसका हमारे वियोग होने वाला है वो वियोग हो जाता है, वो कोई ले जाता है। चोर घर में ताले तोड़ के भी ले जाते हैं, वियोग होने वाला इसलिए ना। अब क्या न्याय अन्याय इसमें? आप पुलिस में जाओगे, ये करोगे, वो करोगे, इतना परेशान, विकल्प कितने करने पड़ते हैं उन सब में। वहाँ रिपोर्ट लिखाओ, फिर उनका फोन आएगा, अच्छा वो कैसे थे ना तुम्हारे घर में, अब पंद्रह दिन तो उसकी रिपोर्टिंग चलती है सारे के सारे। इतने में तो अच्छा पंद्रह दिन में स्वाध्याय करेंगे आराम से बैठ करके अपन। <laughs> इतना सारा क्यों झंझट सारे के सारे। और इसके बाद में क्या सब मिल जाएगा? और चलो मिल भी गया, वापस मिल भी गया, और चोर को आपने सजा भी दिलवा दी, तो क्या वो चोर सुधर जाएगा? आपने केवल अपने एक अहंकार का पोषण कर दिया है कि जो मेरे घर की चोरी करके ले गए उसको मैंने सजा दिला दी, ये अहंकार का पोषण हो गया बस, और कुछ नहीं किया आप, सजा नहीं दी है कुछ भी, आपने अपने अहम को पोषण किया। क्योंकि लोग कहते हैं ना તમારે આટલું નુકસાન કે તમે કઈ બોલ્યા જ નહીં, उसको वास्तव में उसको तो कुछ नहीं करना है। कभी-कभी मुमुक्षु साधक होते हैं ना, उनको कुछ करना नहीं होता है, बाकी के लोग उकसाते हैं उसको, ઓ તમારું આટલું બધું તમે શું નપુંસક જેવા થઈ ગયા છો, કંઈક તો કાર્યવાહી કરો, કંઈક તો કરો તમે। अब वो जैसे वो चढ़ाते हैं वो चढ़ता है ना, તો ન્યાય કહેવાય છે ને આવું છે ને તમારા સાથે આમ કરે છે ને પેલું, और चढ़ाते हैं तो ये चढ़ता है, और फिर दोनों में क्लेश होता है। पड़ोस वाला कोई बोल गया तो भी इसको चढ़ाते हैं, તો રોજ આવું બોલી જાય છે, તમારે ક્યારેક તો એક વાર જવાબ આપી દો ને તમે, सौ सुनार की एक लुहार की, अब चढ़ाया तो फिर चढ़ता है। अब उसने भी ના તો ન્યાય, તમે ન્યાયપૂર્ણ બોલો છો, આવું તો બધું ચાલે नहीं। ऐसे चढ़ाने वाले बहुत मिलेंगे, पर अपने को कभी अपना क्षमा स्वभाव छोड़ना, अपने स्वभाव याद रखना कि मेरा स्वभाव क्या, बस। दुनिया के सापेक्ष और दुनिया के लोगों के हिसाब से अगर अपन जिएंगे तो हमेशा दुखी हो। इसलिए अपने को हमेशा स्वभाव के सापेक्ष जीना है कि मेरा मूल स्वभाव क्या है। तुम कितना भी कहो ना, मुझे कोई लेना देना।
कठिन है, बहुत सरल सहज बनना बहुत कठिन है, लोगों की सुनना बहुत कठिन है। बनना चाहते हैं लोग, पर लोग बनने नहीं देते, और जो लोगों की सुन लेता है ना, वो फिर Sant बन जाता है। जगत और भगत ये दोनों हाँ, वैर है। जगत भगत ने वो कैसे કોઈ કહે તેને કહેવા દઈએ કે આપણે રામ ભજન માં રહીએ, કે આપણે હરિભજન માં રહીએ. જગત ભગત ને સદાય બેર છે, ભગતપણો કોને કહીએ? ભગતપણું જો જાણીએ તો, ભગતપણું જો જાણીએ તો સૌના વેણલા સહીએ કે આપણે હરિભજનમાં રહીએ, કે આપણે રામ ભજનમાં રહીએ. सबकी सुनने वाला वो भगत होता, Sant होता है। तो इस प्रकार से ये आगे का अपन कल पढ़ेंगे। प्रश्न जी।
ની વાત કરીને એટલે Krupaludev નું વાક્ય બહુ સરસ છે કે જગતના અભિપ્રાય પ્રત્યે જોઈને જીવ પદાર્થનો બોધ પામ્યો છે.
हाँ, જગતના અભિપ્રાય પ્રત્યે જોઈને જીવ પદાર્થનો બોધ પામ્યો છે, પણ જ્ઞાનીના અભિપ્રાયથી પામ્યો નથી.
જ્ઞાનીના અભિપ્રાય પ્રત્યે જોઈને પામ્યો નથી. જે જીવ જ્ઞાનીના અભિપ્રાયથી બોધ પામ્યો છે તે જીવને સમ્યક દર્શન થાય છે.
हम्म, अभी यहाँ पर एक गुलाब के फूलों की टोकरी ला करके रख दी और कहे, पूछे इसको, जिसने अज्ञानी के हिसाब से जो जिसको बोध है, यार कैसे लग रहा, ओ सरस फूल छे, सरस सुगंधित फूल छे, उसको क्या दिखता है इसमें? सुगंध दिखता है, अच्छी दिखती है, और तुरंत उसको राग हो जाता है। क्यों? क्योंकि इसको बोध ऐसा ही दिया गया है बचपन से ही, फूल बहुत सुंदर होते हैं, सबने यही सिखाया है, उसकी बड़ी अच्छी सुगंध आती है, यही सिखाया है। वो फूल को फूल के रूप में देखने का ही उसको पर्याय को ही दिखाया गया उसको, और ज्ञानी को पूछो तो ये फूल नहीं है, ये पुद्गल है। ये क्या है? ये फूल नहीं है, ये क्या है? पुद्गल है। उसके देखने की दृष्टि अलग प्रकार की। तो उसको सुगंध में कभी भी राग होगा नहीं, सुगंध भी तो पुद्गल है ना। और कोई बुरी वस्तु होगी तो भी उसको वो बुरी वस्तु नहीं, पर्याय दिखती ही नहीं है, उसको वो पुद्गल दिखता है। चलो नीचे पड़े हुए लाए, परंतु देखने की दृष्टि पर्याय दृष्टि विष्ठा पड़ी हुई है। अज्ञानी को बोध है जिसको, जो आज तक ऐसा ही सुन, विष्ठा क्या सिखाया गया सबको, ये बहुत बुरी चीज होती है, उसके पास नहीं जाना, उसको छूना नहीं, उससे दूर रहना, उसकी गंध से बीमार पड़े। ये किसने सिखाया है? जगत ने। ये जगत की दृष्टि से उस पदार्थ का बोध दिया गया है उसको। ज्ञानी कहेगा जैसे तुम्हारे कपड़े के पुद्गल हैं उसी प्रकार के ये भी एक पुद्गल हैं, इससे डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, उसके प्रति द्वेष करने की कोई आवश्यकता नहीं है। पुद्गल पदार्थ है एक पदार्थ को पदार्थ की दृष्टि से देखने की दृष्टि ज्ञानी डेवलप कराता है, और पदार्थ को उसकी मात्र वर्तमान पर्याय की तरफ से देखने की दृष्टि अज्ञानी डेवलप कराता है। और सारा जगत पर्याय रूप ही दिखाता है अपने को, ये अच्छा है, ये बुरा है, ये ऐसा है, ऐसा करो वैसा करो। ज्ञानी हमेशा ठहराने की बात करता है और अज्ञानी हमेशा राग द्वेष बढ़ाएँ, इस प्रकार से वो पदार्थ को अपने सामने प्रस्तुत करते हैं। अज्ञानियों की दृष्टि में पैसा, धन, दौलत वगैरह ये बहुत महत्व रखती, और ज्ञानी की दृष्टि में इसका कोई महत्व है, महत्व शांति का है। तो पूरब पश्चिम हुए कि नहीं हुए? हो ही गया सारा का सारा। वो अपन पिक्चर देखने गए थे ना, Krupaludev का, हाँ, एनिमेशन, तो वो, वो व्यापारी ने कहीं के विलायत से लाया था वो उसके मेज वगैरह, कौन अरब का कोई व्याप-, कोई था ना, पारसी, पारसी के बंगले पे बुलाया था। केवल एक ही शब्द कहा उन्होंने, हाँ एक ही शब्द कहा, આ બધાને ભોગવશે કોણ? <laughs> आप इतना सारा ले तो आए, पर इनको कौन भोगेगा? तुम्हारे बच्चे के बच्चे कौन भोगेगा? और वास्तव में जीव तो भोगता, पुद्गलों को इकट्ठा करके ले आए हो और अपने आप को बड़ा मानते हो। ये आपकी शांति बढ़ाएंगे क्या? जो वस्तु शांति बढ़ाए, अगर वैसी कोई वस्तु खरीद के लाओ तो तो माने कि भाई बहुत अच्छी वस्तु ले, पर कोई शांति बढ़ाती ना, अशांति के कारण है। अब आपके विकल्प जागेंगे ज्यादा। पर क्यों लाया पता है? उसके बैठने के लिए थोड़ी, दूसरों को दिखाने के लिए। अहंकार। ऐसा ही जगत जी रहा है। वास्तव में प्रत्येक व्यक्ति की आवश्यकताएं बहुत कम है, वो आराम से जी रहा है, परंतु जितना जो ज्यादा कर रहा है वो सब के सब दिखाने के लिए कर रहा है। क्यों दिखाने के लिए कर रहा है? क्योंकि उसकी, उसका जीवन ही कंपैरेटिव है, सापेक्ष जी रहा है। किसके सापेक्ष जी रहा है? संसार के सापेक्ष जी रहा है। जिसको आत्मकल्याण करना है, सुखी होना है, आनंद की प्राप्ति करनी है, उसको अब संसार के सापेक्ष नहीं जीने का, अपने सापेक्ष जियो। જેટલી હોડ હોય એટલી ચાદર, અને જેટલી ચાદર હોય એટલી સોડ તાણો। ऐसा है। ओ सुखधाम अनंत सुसंत चही, दिन रात्र रहे ध्यान मही। पर शांति अनंत सुधामय जे, प्रणमो पद ते वरते जय। ओ प्रणमो पद ते वरते जयते। सद्गुरु परम कृपालु त्रिलोकनाथ की जय, सब संतन की जय। आनंद घन। ओ जय सद्गुरु।